हेलो गाइस, आज हम लोग जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे वो स्टॉक देखिए कल भी 10 परसेंट चला है। कल मार्केट पे साढ़े तीन सौ पॉइंट के आसपास में गिरावट आई, बट ये शेयर देखिए कल 10 परसेंट तेज था। और अगर मैं पाँच दिनों की चार्ट पैटर्न की बात करूँ तो देखिए इस स्टॉक पे 300 पॉइंट की रैली देखने को मिली है। 300 पॉइंट की रैली मायने रखती है और आपको पता होगा कि ये जो था ये दूसरा कोई नहीं, ये हाल ही की लिस्टिंग अभी कुछ ही दिन पहले इसमें लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग में भी इसमें 100 परसेंट की आपको तेज़ी देखने को मिली और साथ ही साथ आपके पैसे दुगने लिस्ट हुए और उसके बाद भी स्टॉक पे 300 पॉइंट की रैली आपको देखने को मिली। इसकी वजह क्या है ये वजह मैं आपको बताऊंगा और इस पे करना क्या चाहिए ये भी मैं बताऊंगा। कोई ज़रूरी नहीं कि मैं जो कहूँगा वही आपको करना होगा, बट आप ज़रूर सुनिएगा। देखिए मैं दूसरे नहीं तीसरे नहीं, मैं रूट मोबाइल लिमिटेड के बारे में बात कर रहा हूँ। ये आपको पता है कि अभी कुछ ही दिन पहले मतलब इसी वीक पे इस पे लिस्टिंग हुई है और पाँच दिनों का चार्ट पैटर्न आपके पास मौजूद है। तो आप देख सकते हैं इसमें क्या ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन मिला और लिस्टिंग गेन मिलने के साथ साथ इस स्टॉक ने, इस कंपनी ने नौ सौ पचहत्तर रुपये का हाई बनाया। तो अगर आपने इसमें पोजीशन बुक अपना प्रॉफिट बुक कर लिया होगा तो बहुत अच्छी बात है, और अदरवाइज़ आपने अगर प्रॉफिट नहीं बुक किया तो देखिए इस स्टॉक पे हुआ क्या है कि यहाँ पे गोल्डमैन सैक्स ने अपने स्टेक उठाए हैं रूट मोबाइल लिमिटेड पे, इसके शेयर पे, और जिसके वजह से इस पे तेज़ी आई है। अगर पूरा आर्टिकल्स पढ़ना है, देखिए यहाँ पे पूरे आर्टिकल्स के साथ यहाँ पे मौजूद है कि रूट मोबाइल शेयर्स 19 परसेंट तेज था as Goldman Sachs Sykes stake stake इन्होंने उठाया है। Goldman Sachs asset management international has purchase additional 3.99 मतलब लगभग four lakh equity shares in the company और 0.7 percent of the total paid up equity shares via open market transaction, increasing total share holdings of 5.23 percent, मतलब 5.23 परसेंट की हिस्सेदारी इस कंपनी पे उठाया है। तो आप यहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुक करके आप देख लीजिए इशू प्राइस कितना था, तीन सौ पचास रुपये का, 135 परसेंट के आसपास में रैली देने के बाद भी इस स्टॉक पे आपको क्या हुआ, लिस्टिंग गेन देने के बाद भी ये आपको पैसे बना के दे रहा। तो मेरे ख्याल से एक बार इसमें कम्प्लीटली एग्जिट करना चाहिए। और जिन लोगों ने नाइन हंड्रेड सेवेंटी के आसपास में एग्जिट किया काफ़ी चतुर लोग होंगे, और अगर आपने नहीं किया तो एक बार आप इसमें ज़रूर प्रॉफिट बुक कर लीजिए। उसके बाद बैठे रहें इस स्टॉक पे, हो सकता है डाउन साइड आपको 100 150 पॉइंट की डाउन साइड देखने को मिले, उसके बाद स्टॉक पे फिर से रैली आपको देखने को मिल सकता है। ये तो इन द फ्यूचर हम लोग देखेंगे, लेकिन इतनी अच्छी प्रॉफिट को आप हाथ से जाने ना दें। मेरे ख्याल से इस, इस पे प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। अब लोग कहेंगे कि इससे ऊपर भी चला गया तो, तो देखिए ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी जो है वो थोड़ी सी कम है, क्योंकि इतना ज़्यादा चल चुका है, पहली चीज़। दूसरी इस पे खबर थी, आप देख पा रहे होंगे कि गोल्डमैन सैक्स ने इस पे स्टेक उठाया है और उसके बाद अगर ये स्टॉक बहुत ऊपर चला जाता है तो आपको ये चीज़ महसूस नहीं होना चाहिए कि मैंने इसे पहले काट दिया, क्योंकि आपने प्रॉफिट बुक किया। और जब ये ऊपर जा रहा तो फिर नीचे भी आएगा, कोई भी ऐसा शेयर नहीं है जो ऊपर के ऊपर के ऊपर ही चलता जाएगा। तो आपको अगर अपने प्रॉफिट लेवल से अगर नीचे माल मिलेगा तो आप फिर उसी पैसे से माल उठा सकते हैं। और अगर ये नीचे आ गया, जिसकी चांसेस ज़्यादा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा लगभग तीन गुना हो चुका है इसका प्राइस, साढ़े तीन सौ का इशू प्राइस था और लगभग वन थाउजेंड के आसपास में गया, तो लगभग दो सौ सत्तर से पचहत्तर परसेंट का रिटर्न्स आपको दे दिया स्टॉक ने ऑलरेडी। तो इस चीज़ को समझते हुए मेरे हिसाब से आपको प्रॉफिट एक बार बुक करके बाहर निकलना चाहिए, उसके बाद बैठ के इंतज़ार करना चाहिए और नीचे आने पे फिर से ख़रीदारी करनी चाहिए। ये मेरी आ, मेरी पर्सनल डिसीजन है। आपका क्या मानना हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैंने आपको बता दिया कि इसमें तेज़ी क्यों आई थी, तो आप अपने हिसाब से डिसीजन लीजिएगा और डिसीजन लेने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी इससे। तो डिसीजन लीजिए और हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइए कि आप क्या करना चाहते हैं, कौन से लोगों को आईपीओ मिला था और कितने लोगों ने कहाँ पे अपना माल काटा है। और उसके बाद वेट एंड वॉच कीजिए, स्टॉक हो सकता है फिर से रैली दिखाएगा क्योंकि बहुत बड़े फार्म ने इस पे पैसा लगाया गोल्डमैन सैक्स, और इन्होंने अच्छी खासी होल्डिंग्स मतलब एसेट मैनेजमेंट करती है। तो ये देखिए इन्होंने माल उठाया, तो कंपनी में कुछ ना कुछ है, बेहतरीन चीज़ें हैं जिसके वजह से इस पे माल उठाया गया। ठीक है, ये थी एक खबर। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए धन्यवाद।